हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपको मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे हैं Mensuration2D एडवांस मैथमेटिक्स के टॉपिक की और हम देख रहे हैं उसमें पार्ट नंबर 6 और हम फॉलो कर रहे हैं Rakesh Yadav Class Notes। देखिएगा, अगला क्वेश्चन करने से पहले थोड़ा सा कुछ बेसिक समझ लेते हैं जो हमारा समषष्ठभुज होता है उसके बारे में। तो क्या होगा, किस तरीके से होगा, जरा देखिएगा। इसे हम बोलते हैं क्या, रेगुलर हेक्सागोन। ठीक है, किस तरीके से होगा, षष्ठभुज है तो छह भुजाओं वाला होगा और समषष्ठभुज की बात कर रहे हैं तो छह की छह भुजाएं आपस में क्या होगी, बराबर होगी। इस तरीके से ये बन गई इसकी एक तरह से आकृति। तो नाम अगर इसको दें या और अच्छे से बनाएं इसको तो देख सकते हैं इस तरीके से बनेगा। ये इस तरह की आकृति बनती है। ये इसकी भुजा ए है, सभी भुजाएं एक समान हो गई और भुजाएं कितनी हो गई आपके पास, छह। ठीक है, यहां तक। अब देखिए इसके लिए हम बात करते हैं तो इसके लिए अगर बात करें सबसे पहले इसका क्षेत्रफल देखें तो इसका एरिया अगर हमें देखना है तो ये इसके बीच में हम एक कोई पॉइंट ले सकते हैं। इस तरह से अगर हम देखें तो इसकी लंबाई भी क्या होगी, ए ही होगी। यहां से इस वर्टेक्स पॉइंट की डिस्टेंस अगर देखें, लेंथ अगर देखें तो वो कितनी होगी, ए। तो आप देख सकते हैं आपको ये एक Trangle मिल रहा है, जो कि Trangle कौन सा है, इक्विलेटरल Trangle, समबाहु त्रिभुज, जिसका एरिया क्या होता है आपको पता है, root three by four A square, मतलब भुजा का स्क्वायर। तो ये आपको एक Trangle मिला। जब आप इसको इस तरीके से इसको मिलाएंगे तो ये दूसरा Trangle होगा, इधर मिलाएंगे तो तीसरा होगा, इधर मिलाएंगे तो चौथा होगा, इधर मिलाएंगे तो ये पांचवा और ये कितना हो गया छठा। तो एक Trangle का एरिया आपको पता है ये होता है। किसी भी रेगुलर हेक्सागोन में ऐसे छह इक्विलेटरल Trangle बन रहे हैं तो एक का एरिया इतना है तो छह का कितना होगा, इसको छह से गुणा कर लेते हैं तो कुछ कैंसिल हो रहा है तो ये एरिया देगा आपको, क्षेत्रफल देगा। कैंसिल होने वाला ये गया थ्री, ये गया टू, तो ये आ गया आपके three root three divided by two A square. ये इसका क्षेत्रफल होगा, ये इसका एरिया होगा। तो यही आपको पूछा गया था, ये फॉर्मूला है, आपको याद रखना है। Three root three by two A square किस तरीके से आया वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब देखते हैं इसके अंदर और क्या होगा। अगर इसके अंदर हम बनाएं एक क्या वृत्त सर्कल बनाया जाए तो अगर इसके अंदर एक सर्कल बनाएंगे तो और देख सकते हैं इस तरीके से देखिएगा।
तो ये तो हमारा क्षेत्रफल हो गया जो कि आपने देखा अभी। तो आपको याद रखना है कि रेगुलर हेक्सागोन समषष्ठभुज के लिए अगर हम एरिया देखें तो होता है three root three by two A square. अब आगे देखते हैं, इसके अंदर और बाहर वृत्त बनाया जाए, सर्कल बनाया जाए तो उनकी रेडियस जो होगी उसके बारे में बात करते हैं। तो देखते हैं जरा, देखिएगा इस तरह से बना सकते हैं, और अगर बड़ा बनाना चाहें तो इस तरह से भी देख सकते हैं। सेम वही चीज है जो पिछले वाले में बनाई थी हमने। अब इसके अंदर की तरफ एक बनाते हैं हम वृत्त, जो कि इस तरह से बनेगा, बड़े से बड़ा जो बन सकता है, ये बन रहा है इस तरह से, ठीक है। अब देखिएगा बाहर की तरफ अगर वृत्त बनाए तो वो कैसा बनेगा, इस तरीके से बनेगा, इस तरह से वृत्त बनेगा। अब बात करते हैं अगर हम जो अंदर वाला वृत्त है उसके लिए रेडियस की, तो अंदर वाले वृत्त की रेडियस हमने कह दी स्मॉल are. तो अंतःवृत्त की त्रिज्या रेडियस ऑफ इन सर्कल जिसको स्मॉल are से हम लिख रहे हैं वो क्या होगी, तो जरा देखिएगा आप, अगर रेडियस ऑफ इन सर्कल की हम बात करें तो रेडियस ऑफ इन सर्कल के लिए अगर हम देखें तो ये किस तरीके से बनेगा आप देख सकते हैं। अगर इसको और ढंग से देखें, यहाँ पर आप देखिए, जैसे अगर अंदर की तरफ वृत्त बनाऊं तो इस तरह से वृत्त बनेगा ऐसे। ये साइज थोड़ी बड़ी है उस वजह से ऐसा दिख रहा होगा आपको। तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से यहाँ टच करता हुआ जाएगा। तो अगर हम देखें तो ये तो वही रेडियस हो रही है जो किसी इक्विलेटरल Trangle के लिए होती थी। तो इक्विलेटरल Trangle के लिए जो बाहर के लिए होती थी वही मान आ रहा है इसका। तो उसको अगर हम याद करें तो वो क्या थी, वो थी ए बाई कितना, रूट थ्री। तो इसका मतलब इसकी वैल्यू हो जाएगी कितनी, ए बाई रूट थ्री। और ए आपको पता है क्या होगा, इसकी साइड। और वैसे ही अगर परिवृत्त के लिए बात करें, मतलब रेडियस ऑफ सरकम सर्कल की बात करें तो वो क्या होगा, जिसको हम कैपिटल आर कह सकते हैं।
उसकी वैल्यू क्या होगी? उसकी वैल्यू होगी जो आप वैल्यू ले रहे हैं इसकी साइड की, जो कि कितनी है ए। इस तरीके से आप ये चीज याद रख सकते हैं कि अंतर्वृत्त की त्रिज्या तो होगी ए बाई रूट थ्री और परिवृत्त की त्रिज्या होगी इसकी स्मॉल ए। ठीक है, किस तरीके से आप क्या करेंगे, यही तो लेंगे इसकी रेडियस, तो ये रेडियस लेंगे तो आप देख पा रहे हैं ये ए है, ये भी ए है, तो आपने देखा था इसके मध्य बिंदु से जो ये हमने लंबाई इसकी लेंथ देखी थी वो क्या आई थी, ए। ये रहा आपके सामने डायग्राम में। तो यही तो परिवृत्त की क्या होगी आपकी रेडियस, जो कि कितनी हो रही है ए, तो परिवृत्त की त्रिज्या हम कह सकते हैं कितनी होगी ए, और अंतर्वृत्त की त्रिज्या इसके लिए होगी ए बाई रूट थ्री। और ये कहां से आया, जो इक्विलेटरल Trangle के लिए बाहर वृत्त बनता था उसकी जो रेडियस होती थी वही रेडियस यहां पर इस समषष्ठभुज के लिए अंदर की तरफ बनने वाले वृत्त की होगी। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं इसके लिए, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 12 है, क्या कह रहा है देखते हैं। कह रहा है कि किसी वृत्त के अंदर बनने वाले समबाहु त्रिभुज और षष्ठभुज की भुजाओं की लंबाइयों का अनुपात क्या होगा। तो पहले तो ये जो डायग्राम है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिएगा डायग्राम क्या कह रहा है आपको, किसी वृत्त के अंदर बनने वाले समबाहु त्रिभुज और षष्ठभुज की भुजाओं की लंबाइयों का अनुपात क्या होगा। सबसे पहले बना लेते हैं हम वृत्त। ये बना लिया हमने वृत्त, इसके अंदर क्या बन रहा है, एक तो समबाहु त्रिभुज, तो ये लीजिए ये बना लिया हमने समबाहु त्रिभुज, भुजा मान ली जिसकी हमने ए, और ये इस वृत्त का हम मान लेते हैं केंद्र जो कि है आपके यहां पर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये क्या होगी, ये रेडियस होगी, किसके लिए, इस वृत्त के लिए। तो अगर मैं बात करूं इस रेडियस की, तो ये रेडियस कितनी होगी, ये रेडियस कितनी होगी आप देख सकते हैं, एक समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज के बाहर की तरफ एक वृत्त बना हुआ है, तो समबाहु त्रिभुज में इक्विलेटरल Trangle में जब बाहर की तरफ वृत्त बनता था तो उसकी रेडियस क्या होती थी, वो रेडियस होती थी आपके ए बाई रूट थ्री। तो इसका मतलब इसका मान आ जाएगा कितना, इसको स्मॉल आर नाम दे दूं तो स्मॉल आर की वैल्यू आ गई ए बाई रूट थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इसी वृत्त के अंदर आपका क्या बन रखा है, इसी वृत्त के अंदर बन रखा है षष्ठभुज, तो वो भी बना लेते हैं। तो ड्रॉ करते हैं उसको भी, देखिएगा ये षष्ठभुज बनाना है आपको, तो किस तरीके से बनेगा, ये इस तरह से बनेगा। ये बनाया हमने षष्ठभुज।
ठीक है, अब आपको बताना है कि ये जो आपने ए माना है जो कि इक्विलेटरल Trangle की साइड है, और जो आपका हेक्सागोन है उसकी साइड क्या है, वो हमने मान ली वो साइड क्या है, बी है। ठीक है, तो ए और बी का आपको रेशियो बताना है, तो देख लेते हैं। तो ए के लिए तो ए की वैल्यू तो मैं यहां से ले सकता हूं, तो ए की वैल्यू अगर मैं देख लूं यहां से कितनी आ रही है, तो ए की वैल्यू आप चाहे तो ले सकते हैं आर इंटू रूट थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसी तरह से अगर बी की वैल्यू आ गई आपके पास तो ए और बी का रेशियो भी निकल जाएगा। तो बी की वैल्यू कैसे आएगी जरा देखिएगा। ये आपने लिया है पॉइंट यहां पर, तो जैसा कि आपको पता है अभी अभी हमने डायग्राम में देखा था, किसी भी षष्ठभुज के बीच में हम कोई पॉइंट मानकर, कोई बिंदु मानकर, अगर इसके लिए ये शीर्ष बिंदुओं के लिए ये जो वर्टेक्स पॉइंट है इनकी लेंथ देखें तो वो बराबर होती है किसके, उसकी साइड के ही। तो इसकी ये जो है ये भी कितनी होगी, बी ही होगी। तो ये बी होगी और बी का मान क्या होगा, बी का मान हम देख सकते हैं इस वृत्त के लिए अगर मैं देखूं, सर्कल के लिए देखूं तो ये क्या है, इसकी रेडियस ही तो है इसकी, ये इस वृत्त की रेडियस है, तो इसका मतलब ये है वृत्त की रेडियस। और षष्ठभुज के लिए क्या है, षष्ठभुज के लिए ये इसकी लेंथ है जो कि इसके वर्टेक्स पॉइंट को मिला रही है सेंटर पॉइंट से, जो कि इसके साइड के इक्वल होती है। तो मैं कह सकता हूं बी किसके बराबर हुआ, आर के। तो अब हमारे पास ए की वैल्यू भी आ गई, बी की वैल्यू भी आ गई, तो इनका रेशियो ही तो पूछा था, तो निकाल लेते हैं रेशियो। तो रेशियो क्या होगा, ए अपॉन बी। ए कितना है, आर रूट थ्री, बी कितना है, आर है, तो आर से आर कैंसिल कर दिया तो आंसर आ गया रूट थ्री रेशियो वन। किसका, ए से बी का। और ए क्या है आपका, ए है इक्विलेटरल Trangle की साइड, लिख सकते हैं हम इक्विलेटरल Trangle की साइड कितनी है, ए, और जो आपका हेक्सागोन है उसकी साइड क्या है आपकी, बी। तो ए और बी का रेशियो पूछा था, root three ratio one answer आ चुका है। बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। उससे पहले एक कंसेप्ट दे रखा आपकी बुक में, उसको भी हम देख लेते हैं वो क्या कह रहा है। तो वो आपको इस तरीके से बता रहा है कि एक कोई आपके पास सर्कल है आर रेडियस का, तो इस आर रेडियस के सर्कल को आर रेडियस के दूसरे छह सर्कल जो है सराउंड कर सकते हैं, मतलब इसके चारों तरफ आ सकते हैं, छह से ज्यादा नहीं आ सकते। तो किस तरीके से बन सकते हैं वो छह देखिएगा। ये बना आपके पहला फर्स्ट, ये आया सेकंड, ये आया इस तरह से थर्ड, ये आया इस तरह से फोर्थ, और ये आया इस तरह से फिफ्थ, और ये बचा हुआ इस तरह से सिक्स्थ आ जाएगा। तो ये आया इधर फिफ्थ नंबर और ये आया इस तरह से सिक्स्थ।
तो जो रेडियस है सबकी क्या है, एक समान है, और जो इनके बीच में रेडियस है उसकी भी इन सबके समान है। तो कुल मिलाकर कहने वाली सिर्फ बात इतनी सी है कि किसी आर रेडियस वाले सर्कल को छह आर रेडियस वाले सर्कल जो है आपस में क्या कर सकते हैं, पूरा उसको घेर सकते हैं, और हर एक जो छह आपके सर्कल होंगे उनकी रेडियस भी जो बीच में सर्कल है उसकी रेडियस के बराबर होगी। ठीक है, तो हर एक जो सर्कल दिख रहा है आपको बाहर की तरफ, ये हर एक सर्कल दो दूसरे सर्कल को और जो बीच में सर्कल है उसको क्या करेगा, टच करेगा। इतना सही स्टेटमेंट समझा रखा है आपकी नोटबुक पे, तो थोड़ा सा हमने भी देख लिया, क्या पता आगे कहीं जाते हुए हमारे काम आ जाए। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है, क्या पूछ रहा है आपको, देखिए आपको एक दे रखा है ये क्या षष्ठभुज, ठीक है। अब जैसे कि ये डायग्राम बना हुआ ही है, तो अगर डायग्राम बना हुआ है और ये सब वहां पर मेंशन है ऑलरेडी पहले से ही, तब तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान हो गया, बिना कुछ लिखे इसका आंसर हम निकाल सकते हैं, ठीक है। और अगर केवल लैंग्वेज लिखी हुई है फिर इसको करें तो ये डायग्राम हमको बनाना पड़ता है। लेकिन अभी जो हमारे पास अवेलेबल है notebook Rakesh Yadav class notes वाली, उसमें तो ये सीधा डायग्राम बन रखा है, तो फिर ये सारी चीजें मेंशन है तो हम डायरेक्ट आंसर एक सेकंड में कर सकते हैं। आपको कह रहा है कैपिटल आर जो है वो टेन है, तो कैपिटल आर क्या है, ये यहां से यहां तक जो है ये बोल रहा है ये कैपिटल आर है, तो कैपिटल आर की वैल्यू कितनी दे दी इन्होंने, टेन सेंटीमीटर, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको पूछ रहा है स्मॉल आर की वैल्यू क्या होगी, इजीली निकाल सकते हैं। तो हम देख सकते हैं ये यहां से यहां तक ये कह रहा है टू आर, ये आया कैसे वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। ये यहां से यहां तक कह रहा है टू आर और ये आर, तो ये कैपिटल आर के इक्वल है, तो ten centimetre is equals to three R, तो स्मॉल आर आ गया टेन बाई थ्री सेंटीमीटर। तो स्मॉल आर ही आपको पूछा गया था जिसकी वैल्यू आ गई टेन बाई थ्री सेंटीमीटर। अब थोड़ा सा इस डायग्राम को समझ लेते हैं, ये डायग्राम कैसे बना होगा, ठीक है। आंसर जो पूछा वो तो आ गया टेन बाई थ्री सेंटीमीटर। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, ये आर टू आर और ये सब कैसे आए, तो देखिएगा जरा, ये आपको दिख रहा है हेक्सागोन है, षष्ठभुज है, जिसकी साइड कितनी है हमें नहीं पता। हमें सिर्फ इतना पता है कि ये जो आपको सर्कल दिख रहे हैं, ये जो वृत्त दिख रहा है, इस वृत्त की रेडियस जो है वो वृत्त की रेडियस होगी छोटे वाले वृत्त की स्मॉल आर. तो इसका मतलब यहां से यहां तक ये कितना हो गया स्मॉल आर, वैसे ही यहां से यहां तक ये भी कितना हो गया स्मॉल आर. फिर एक और सर्कल है आपके पास, जैसा कि ये दिख रहा है आपको। तो इसकी रेडियस भी क्या होगी, स्मॉल आर ही होगी और ये भी स्मॉल आर ही होगा। वैसे ही आप समझ रहे हैं जितने भी ये सर्कल बने हुए हैं सबकी रेडियस क्या हो गई, स्मॉल आर, ठीक है, ये भी हो गई स्मॉल आर। वैसे ही ये और सर्कल बना हुआ आपके सामने, इसकी रेडियस भी स्मॉल आर हो गई। वैसे ही ये एक और सर्कल है आपके सामने, इसकी रेडियस भी स्मॉल आर. वैसे ही ये एक और सर्कल है आपके सामने, इसकी रेडियस भी स्मॉल आर. तो छह सर्कल थे, उन सभी की रेडियस सिमिलर है। क्वेश्चन ऐसा कह रहा है, लिखा हुआ नहीं है बट लैंग्वेज यही रहेगी इसकी। तो ये हो गए स्मॉल आर। तो अब मैं बता सकता हूं कि जो आपका हेक्सागोन है उसकी साइड कितनी है। तो हेक्सागोन की साइड की लेंथ अगर हम देखें तो हेक्सागोन की साइड की लेंथ क्या होगी, ये इसकी साइड है, तो आर और आर कितना हो गया, ये टू आर, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ये कितना हो गया टू आर, ये भी आप देख सकते हैं टू आर, ये भी देख सकते हैं टू आर, और ये आर और आर टू आर. वैसे ही ये आर और ये आर कितना हो गया टू आर. तो हेक्सागोन के लिए जो साइड है वो साइड आ चुकी है हेक्सागोन की, षष्ठभुज के लिए जो साइड भुजा है वो आ चुकी है कितनी, टू आर. और अंदर जो आपका छोटा वाला सर्कल है उसकी रेडियस दे रखी है आपको स्मॉल आर, और जो बाहर वाला सर्कल है उसकी रेडियस है कैपिटल आर जो कि टेन सेंटीमीटर आपको गिवन है। बस स्मॉल आर की वैल्यू निकालनी है तो वो हम निकाल सकते हैं। कैसे देखिएगा, अभी अभी हमने कंसेप्ट समझा था कि किसी भी हेक्सागोन में मिड पॉइंट लेकर अगर उसके वर्टेक्स पॉइंट को मिलाया जाए तो वो वर्टेक्स पॉइंट तक की जो डिस्टेंस होती है या लेंथ होती है वो बराबर होती है किसके, उस हेक्सागोन की साइड के। इसका मतलब ये जो है ये कितना होगा, ये होगा आपके टू आर, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसे मैं देख सकता हूं ये क्या है, ये तो इस वाले वृत्त के लिए क्या है, रेडियस है, तो ये टू आर है, तो ये कितना हुआ आर. तो इसका मतलब यहां से यहां तक तो क्या हो गया, जो ये आपका बड़ा वाला वृत्त है उस वृत्त की त्रिज्या हो गई, जो कि क्वेश्चन में हमें दे रखी है कितनी, कैपिटल आर। तो इसका मतलब ये अगर मैं देखूं टू आर प्लस आर कितना, थ्री आर, जो कि टेन के बराबर है, तो स्मॉल आर आ गया टेन बाई थ्री सेंटीमीटर। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.